आफ्टर फोर फाइव डेज़ जो ब्रिक होती है वो इस फॉर्म में आ जाती है और ये धूप में सुखाने के बाद यूज करने लायक हो जाती है। इसको आप अब स्टोर करके रख सकते हैं और कभी भी जब कोई ऐसा पोट लगाते हैं तो जिसमें नमी की ज़्यादा ज़रूरत होती है या फिर टेरेस पर आप लगाते हैं या हैंगिंग बास्केट तैयार करते हैं तो इसको यूज कर सकते हैं। ये एक एडिटिव ऑब्जेक्ट के रूप में यूज किया जाता है, खाद के रूप में नहीं। हेलो एवरीवन, वेलकम है आप सभी का आपके अपने ही चैनल Taru Vatika में। दोस्तों, आपको ये cocopeat तैयार दिखाई दे रही है। ये मैंने ब्रिक के रूप में ली थी, ब्रिक की फॉर्म में, और ये देखिए इसको बड़ा पेशेंटली यूज करने लायक बनाया जाता है। किसी बड़े टब में रखकर इसको पानी से फिल कर दिया जाता है और जब बिल्कुल पानी इसके अंदर तक चला जाता है तो ये फूलना शुरू हो जाती है। और ये देखिए, लेकिन इसमें बहुत टाइम लगता है, इसको धीरे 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 पेशेंटली भिगोना पड़ता है ताकि पानी इसके अंदर तक जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा पानी जाएगा उतना ही ये जल्दी फूल कर अलग-अलग होगी। और क्योंकि इस ये बड़ी ट्रांसपोर्ट करने में इजी रहे इसलिए इसको ब्रिक के रूप में बना दिया जाता है। हालांकि आजकल खुली भी मिल जाती है रेडी बिल्कुल। और ये जो है इसमें कई एरियाज में ये सोल्टी वाटर में बना कंप्रेस किया जाता है, तो बड़ी इसको वॉश करना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि जो सोल्टी वाटर होता है वो बह जाता है और सोल्ट ज़्यादा plants के लिए अच्छा भी नहीं होता। कई लोग जो न्यू बिगनर्स होते हैं उनको या कई लोगों को गुमराह करते हैं ये कह के ये खाद है, बट ये एक एडिटिव ऑब्जेक्ट के रूप में यूज की जाती है, खाद के रूप में नहीं। और जहाँ जिस प्लांट को ज़्यादा नमी की ज़रूरत होती है उस प्लांट में इसके को यूज किया जाता है सोइल मीडिया में या हैंगिंग बास्केट में, जहाँ पर इसको सोइल मीडिया को लाइट वेट बनाने की कोशिश की जाती है, या फिर सीडलिंग में या फिर टेरेस पर ज़्यादा वेट ना हो इसलिए इसका यूज किया जाता है। जो प्लास्टिक के जो पोट यूज करते हैं लोग उसमें भी इसका यूज किया जाता है क्योंकि गर्मियों में प्लास्टिक गर्म होकर जो सोयल है उसकी जल्दी सूख जाती है, लेकिन अगर हम इसमें थर्टी परसेंट प्लास्टिक के पॉट में thirty percent cocopeat, thirty percent garden soil और थर्टी परसेंट कोई भी कंपोस्ट डालेंगे तो वो हमारा बेस्ट सोयल मीडिया होगा। उसमें cocopeat मतलब बराबर की यूज की जाती है। और नारियल के हस्क जो निकलता है जिससे गद्दे भी बनाए जाते हैं, मैट्रेसेज बनाए जाते हैं, उसी को ही बारीक बारीक काट कर और फिर मशीनों से इसको तैयार किया जाता है यूज करने की फॉर्म में। और सीडलिंग में इसको इसलिए ज़्यादा यूज किया जाता है क्योंकि जो सैपलिंग ग्रो होती है उसको थोड़ी आसानी हो जाती है स्प्राउट होने में, तो इसलिए उसमें सीडलिंग में इसको, इसमें बेस्ट सीडलिंग होती है। बिल्कुल अगर हम ये सोचें कि खाली cocopeat में हम प्लांट ग्रो कर सकते हैं तो ऐसा नहीं है, उसमें थोड़ी बहुत मिट्टी का यूज किया जाता है। खाली cocopeat में हम प्लांट ग्रो नहीं कर सकते हैं, खाली सैपलिंग के लिए, सीडलिंग के लिए ही इसका यूज किया जाता है। और बास्केट को लाइट बनाने के लिए, लाइट वेट करने के लिए और सोयल मीडिया को लाइट करने के लिए टेरेस पर इसका यूज किया जाता है। तो ये फोर फाइव डेज के बाद मैंने इसको धूप में अल्टा पल्टी करके सुखा लिया है और यूज करने के लायक बना लिया है। अब इसको आप इसको किसी बैग में स्टोर करके भी रख सकते हैं ताकि जब आपको ज़रूरत पड़े आप इसको निकाल कर यूज कर लें। जब भी आप कोई ब्रिक या कोई ऐसा लेते हैं तो कंप्रेस फॉर्म में थ्री टाइम्स उसका वेट हो जाता है भीगने के बाद। एक, एक किलो की ब्रिक लेते हैं तो तीन किलो cocopeat आराम से बन जाती है। तो ये तो थी कुछ मेन बातें को, cocopeat के बारे में। I hope आपको अच्छी लगी होगी इन्फॉर्मेशन। अच्छी लगी है लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाइएगा। इसके साथ ही एंड करते हैं। Bye bye, take care.